नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम हिंदी के विदेशी शब्दों को यहाँ पर एक कहानी के रूप में याद करने का प्रयास करेंगे। आज के वीडियो में हम अरबी भाषा के शब्दों को देखेंगे और इस सिंगल वीडियो में 80 से ज़्यादा अरबी भाषा के शब्दों को यहाँ पर कवर कर जाएंगे। मैंने कोशिश करी है जो आपके इंपॉर्टेंट शब्द हैं अरबी भाषा के, जिसमें आपके लूसेंट के और जो हिंदी की परीक्षा वाणी आती है उनके शब्दों को हम यहाँ पर एक कहानी के रूप में कवर कर जाएं। लाइन वार मैंने इन शब्दों को यहाँ पर एडजस्ट करने का प्रयास किया है कहानी के रूप में, जिससे आपको ज़रूर लाभ होगा और आपको इन शब्दों को याद करने में काफ़ी मदद मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। लाइन बाय लाइन इनको पढ़ते हुए चलेंगे। कुल यहाँ पर आपकी 8 लाइंस या 8 छोटे पैराग्राफ हैं, उनको पढ़ेंगे और उसके बाद आपको सारे शब्द यहीं पर याद हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहली लाइन है हमारी, इसको पहले पढ़ लीजिए अच्छे से एक बार। एक अजब अजीब जाहिल अरबी अमीर आदमी तमाम नगद कर्ज की मदद से मुश्किल में आ गया। तो इसको आप एक दो बार रिपीट कीजिए। आपको जो सारे रेड में दिख रहे हैं ये आपके अरबी भाषा के शब्द हैं। तो एक इतनी सी लाइन आपको याद करनी है और आप यहाँ पर इनको याद कर जाएंगे। एक बार फिर से रिपीट करते हैं। एक अजब अजीब जाहिल, यहाँ पर अरबी इसीलिए लिखा है ताकि आपको याद रहे कि ये जो पूरा पैराग्राफ है आपका ये अरबी भाषा के शब्दों का है। तो एक अजब अजीब जाहिल आदमी अमीर आदमी तमाम नगद कर्ज की मदद से मुश्किल में आ गया। तो अजब किस भाषा का शब्द है? अरबी भाषा का। अजीब किस भाषा का शब्द है? जाहिल किस भाषा का शब्द है? अमीर आदमी बहुत बार आता है, तमाम, नगद, कर्ज, मदद, मुश्किल, ये सब आपके अरबी भाषा के शब्द हैं। अब एक बार फिर से रिपीट कीजिए। एक अजब अजीब अमीर आदमी तमाम नगद और कर्ज की मदद से मुश्किल में आ गया। ठीक है, तो पहला वाला लाइन आपको इस तरीके से इनको याद करना है। एक एक साथ करते हुए चले, एक एक लाइन करते हुए चले। एक साथ करने जाएंगे तो कंफ्यूजन बढ़ेगा। तो साथ साथ में जब मैं इसको एक बार पढ़ूं तो आप इसको 2-3 बार रिपीट करें, आंख बंद करके आप इस लाइन को रिपीट करें। उसके बाद इसमें जो अरबी शब्द हैं वो आपको याद हो जाएंगे। ठीक है, दूसरा है हमारा, फिक्र से उसका हौसला टूट गया, जिसका नतीजा और असर ये हुआ कि किस्मत उसे तहसील और जिला अदालत ले गई, जहां उसकी कीमत और इज्जत ना रही। अब इस दूसरे वाले पैराग्राफ को पहले बार में आप इस तरीके से पढ़ें। ठीक है, कि फिक्र से पहले वो मुश्किल में आया, अब उसको फिक्र होने लगी, तो फिक्र से उसका हौसला टूट गया।
जिसका नतीजा और असर ये हुआ कि किस्मत उसको कहां ले गई, तहसील और जिला अदालत में ले गई, जहां उसकी कोई कीमत और इज्जत ना रही। तो इसमें आपका जो फिक्र है ये अरबी भाषा का शब्द है। हौसला ये भी अरबी भाषा का शब्द है। क्वेश्चन आएगा नतीजा किस भाषा का शब्द है? अरबी भाषा का। असर अरबी भाषा का, किस्मत अरबी भाषा का, तहसील, जिला, अदालत, कीमत, इज्जत, ये सब आपके अरबी भाषा के शब्द हैं। इन दो लाइन को पढ़ने से आपने 20 अरबी भाषा के शब्दों को याद कर लिया है। अब दोनों को साथ में पहले वही रिपीट कीजिए, इस वाली लाइन को एक से दो बार रिपीट करें कि फिक्र से उसका हौसला टूट गया, जिसका नतीजा और असर ये हुआ कि उसे किस्मत तहसील और जिला अदालत ले गई, जहां उसकी कीमत इज्जत ना रही। तो इसको एक दो बार रिपीट करें। अब दोनों को मिलाकर पढ़ें। एक अजब अजीब जाहिल अरबी अमीर आदमी तमाम नगद कर्ज की मदद से मुश्किल में आ गया, फिक्र से उसका हौसला टूट गया, जिसका नतीजा और असर ये हुआ कि किस्मत उसे तहसील और जिला अदालत ले गई, जहां उसकी कीमत और इज्जत ना रही। आप दोनों को साथ में रिपीट करें, आपको एक साथ 20 वर्ड यहां पर याद हो जाएंगे। अभी मैं आपको समझाते हुए चल रहा हूं, रिपीट करवाते हुए चल रहा हूं, इसीलिए आपको थोड़ा सा लेंथी लग सकता है, लेकिन जब आपको एक बार ये लाइनें याद हो जाएंगी, आप 5-5 मिनट में इनका रिवीजन अच्छे से कर पाएंगे। 5 मिनट में पूरे 80 शब्द आप याद कर पाएंगे। अगली लाइन है हमारी, इसके बाद क्या हुआ? जब उसे कोर्ट लेकर चले गए, अब क्या हुआ? फकीर वकील मौलवी ने कमाल मौसम में उसका मुकदमा लड़ा, बाकी दुनिया मुसाफिर की तरह जिक्र करने लगी। अब सिर्फ इसको पढ़िए कि फकीर वकील मौलवी ने उसका कमाल मौसम में मुकदमा लड़ा, बाकी दुनिया मुसाफिर की तरह जिक्र करने लगी। तो यहां पर आपका जो फकीर है अरबी भाषा का शब्द है, वकील अरबी भाषा का शब्द है, मौलवी अरबी भाषा का है, कमाल, मौसम, हिम्मत, मुकदमा ये तो बहुत बार आता है। दुनिया किस भाषा का शब्द है? मुसाफिर किस भाषा का है? अरबी या फ़ारसी? अरबी का है। जिक्र ये भी आपके अरबी भाषा का शब्द है। अब इसको फिर से रिपीट कीजिए। फकीर वकील मौलवी ने कमाल मौसम में उसका मुकदमा लड़ा, बाकी दुनिया मुसाफिर की तरह जिक्र करने लगी। अब तीनों को साथ में रिपीट कीजिए। एक अजब अजीब जाहिल अमीर आदमी तमाम नगद कर्ज की मदद से मुश्किल में आ गया, फिक्र से उसका हौसला टूट गया, जिसका नतीजा और असर ये हुआ कि किस्मत उसे तहसील और जिला अदालत ले गई, जहां उसकी कीमत और इज्जत ना रही। एक फकीर वकील मौलवी ने कमाल मौसम में उसका मुकदमा लड़ा, बाकी दुनिया मुसाफिर की तरह जिक्र करने लगी। जब मैं पूरा पैराग्राफ साथ में रिपीट करूं तब आप अपनी आंखों को बंद करके सिर्फ इस चीज को सुनिए, क्योंकि उससे पहले हमने सिंगल लाइन को पढ़ा तो आप उसको एक दो बार रिपीट करें, और जब मैं पूरा एक साथ पढ़ूं तो आप उसको सिर्फ सुनें, आपको इससे ज्यादा याद करने में इसको आसानी होगी। ठीक है, इसके बाद चलते हैं हमारी चौथी लाइन की तरफ। चौथी लाइन है, उसने दिमाग चलाया, बहस करी, कुर्सी पर खिदमत करी, शराब और शहद से जलसा किया, हलवाई को हुक्म दे ख्याल रखा। अब वकील ने क्या किया और वकील के लिए उस आदमी ने क्या किया उसको देखिए। दिमाग चलाया, बहस करी, कुर्सी पर खिदमत करी, शराब और शहद से जलसा किया, हलवाई को हुक्म देकर ख्याल रखा। अब इसको एक दो बार ऐसे ही रिपीट करें, आपको ये वाली लाइन भी याद हो जाएगी। इसमें भी आपके दिमाग किस भाषा का शब्द है? अरबी भाषा का। चलाया नहीं है अरबी भाषा में, इसको रहने दें। दिमाग किस भाषा का शब्द है? अरबी भाषा का। बहस अरबी भाषा का। कुर्सी, खिदमत, शराब, शहद, जलसा, हलवाई, हुक्म, ख्याल, टोटल 11 शब्द आपके इस लाइन में हैं और अभी तक 4 लाइन में 41 शब्दों को आप याद कर चुके हैं। ठीक है, एक बार फिर से इसको रिपीट करें। उसने दिमाग चलाया, बहस करी, कुर्सी पर खिदमत करी, शराब और शहद से जलसा किया, हलवाई को हुक्म दे ख्याल रखा। अब चारों लाइनों को साथ में रिपीट करें। पहली लाइन हमारी क्या थी? एक अजब अजीब जाहिल अमीर आदमी तमाम नगद कर्ज की मदद से मुश्किल में आ गया, फिक्र से उसका हौसला टूटा, जिसका नतीजा और असर यह हुआ कि किस्मत उसे तहसील और जिला अदालत ले गई, जहां उसकी कीमत और इज्जत ना रही। एक फ़कीर वकीर मौलवी ने कमाल मौसम में हिम्मत से उसका मुकदमा लड़ा, बाकी दुनिया मुसाफिर की तरह जिक्र करने लगी। उसने दिमाग चलाया, बहस करी, कुर्सी पर खिदमत की, शराब और शहद से जलसा किया, हलवाई को हुक्म दे ख्याल रखा। अब ये चार लाइनें मुझे उम्मीद है आपको अच्छे से याद हो गई होंगी। और आपको देखिए अरबी भाषा के कितने महत्वपूर्ण शब्द यहाँ पर याद हो चुके हैं कि किस्मत किस भाषा का है, इज्जत, कीमत, असर, नतीजा, अदालत, जिला, तहसील, ये सारे शब्द आपके अरबी भाषा के हैं। चलते हैं पांचवी लाइन की तरफ। अब आएगा डिसीजन, फैसला क्या हुआ। आखिर अल्लाह ने उस यतीम के अक्ल के दावे को माना, हक से उसे तारीख पर हाजिर किया। ये थोड़ा सा बड़ा पैराग्राफ है, पैराग्राफ तो नहीं कहेंगे, कुछ लाइन से हैं लेकिन ज़्यादा लाइन से बाकियों के मुकाबले, तो इसको तीन हिस्सों में याद करें। पहले सिर्फ यहां तक पढ़ें इसको, ठीक है। आखिर अल्लाह ने उस यतीम के अक्ल के दावे को माना और हक से उसे तारीख पर हाजिर किया। सिर्फ इसको एक दो बार रिपीट करें। क्या हुआ? आखिर अल्लाह ने उस यतीम के दावे को माना, हक से उसे तारीख पर हाजिर किया। तो आखिर किस भाषा का शब्द है? अल्लाह किस भाषा का शब्द है? यतीम, अक्ल, दावा, हक, तारीख, हाजिर, ये सब आपके अरबी भाषा के शब्द हैं। 8 शब्द आपको इस लाइन से याद हो गए। इसके बाद दूसरे लाइन पे चलिए।
हकीम से उसके जिस्म के हैजा को दवा देने का फैसला दिया। अब सिर्फ इसको इतना याद करें, यहां से यहां तक। हकीम से उसके जिस्म के हैजा को दवा देने का फैसला किया। तो हकीम अरबी भाषा का है, जिस्म, हैजा, दवा और दावा दोनों अरबी भाषा के हैं, और फैसला। तो ये 5 शब्द भी आपके याद हो गए। इसके बाद जो इसका तीसरी लाइन है उसको याद कर लीजिए। नया कानून बनाकर उसे फायदा देने का इशारा किया। इसको भी 2-3 बार रिपीट करें। कानून अरबी भाषा का शब्द है, फायदा अरबी भाषा का शब्द है, इशारा अरबी भाषा का शब्द है। अब इस पूरे लाइन को एक साथ पढ़ें। आखिर अल्लाह ने उस यतीम के अक्ल के दावे को माना, हक से उसे तारीख पर हाजिर किया, हकीम से उसके जिस्म के हैज़ा को दवा देने का फैसला दिया, नया कानून बना उसे फ़ायदा देने का इशारा दिया। तो ये वाली लाइन भी आपको 2-3 बार रिपीट करनी है। पहले एक एक करके 3 सेगमेंट में बांट लीजिए, यहाँ से यहाँ और उसके बाद यहाँ से यहाँ। फिर आप पूरे को एक साथ 2-3 बार रिपीट करें कि इस पूरे घटना का नतीजा क्या हुआ। अल्लाह ने उस यतीम के दावे को माना, हक से उसे हाजिर किया, हकीम से उसके जिस्म के हैज़ा को दवा देने का फैसला दिया, नया कानून बना उसे फ़ायदा देने का इशारा दिया। तो ये आपको याद हो जाएगा। अब पूरे पैराग्राफ को फिर से रिपीट करें। एक अजब अजीब जाहिल अमीर आदमी तमाम नगद कर्ज की मदद से मुश्किल में आ गया। फिक्र से उसका हौसला टूट गया, जिसका नतीजा और असर ये हुआ कि किस्मत उसे तहसील और जिला अदालत ले गई, जहां उसकी कीमत और इज्जत ना रही। फ़कीर वकील मौलवी ने कमाल मौसम में उसका हिम्मत से मुकदमा लड़ा, बाकी दुनिया मुसाफिर की तरह जिक्र करने लगी। उसने दिमाग चलाया, बहस करी, कुर्सी पर खिदमत करी, शराब और शहद से जलसा किया, हलवाई को हुक्म दिया और ख्याल रखा। इसके बाद आखिर अल्लाह ने उस यतीम के अक्ल के दावे को माना, हक से उसे तारीख पर हाजिर किया, हकीम से उसके जिस्म के हैज़ा को दवा देने का फैसला दिया, नया कानून बना उसे फ़ायदा देने का इशारा किया। तो 5 लाइन में हम अभी तक 57 शब्दों को याद कर चुके हैं। इस एक लाइन से आप या तो पूरा पैराग्राफ एक साथ याद कर लीजिए या एक एक लाइन को याद कर लीजिए। जैसे ये हमारी 5वीं लाइन है, पहली लाइन कौन थी? हमारी पहली लाइन है ये वाली, इसको याद करें। उसके बाद दूसरी वाली लाइन, उसके बाद तीसरी, चौथी और पांचवी। तो इस वाली लाइन से आपके 16 शब्द आपने याद कर लिए। अगला है इसके बाद क्या हुआ। इसके बाद इलाज होने के बाद उसने मजबूर औरत का एहसान माना, उसकी औसत उम्र व ईमान देख उसे इनाम दिया। अब इसको एक बार फिर से रिपीट करें।
इलाज होने के बाद उसने मजबूर औरत का एहसान माना, उसकी औसत उम्र और ईमान देखकर उसको इनाम दिया। तो आपका इलाज अरबी भाषा का शब्द है, मजबूर अरबी भाषा का है, औरत अरबी भाषा का है, एहसान, औसत उम्र, ईमान, इनाम, ये सब आपके अरबी भाषा के शब्द हैं। तो 8 शब्द आपके इस लाइन से याद हो गए कि इलाज होने के बाद उसने मजबूर औरत का एहसान माना और उसकी औसत उम्र और ईमान देखकर उसको इनाम दिया। तो इन 6 लाइन में आपके 65 शब्द यहां पर याद हो गए। अब अगली है हमारी 7वीं लाइन। 7वीं और 8वीं दो इसकी एंड की लाइनें हैं, इनको देखते हैं। पहला है, अपनी तकदीर से तरक्की कर नहर में जहाज से खत की नकल कर लायक वारिस को जवाब दिया और दफ्तर में दावत दी। अब उस आदमी ने जिसने औरत का एहसान माना, जो कोर्ट से छूट कर आया, अब उसने तरक्की करी, एक जहाज खरीदा और जहाज से अपने वारिस को पत्र लिखा। उस चीज को मैंने इस लाइन में यहां पर लिखा है कि अपनी तकदीर से तरक्की कर नहर में जहाज से खत की नकल कर अपने लायक वारिस को उसने जवाब दिया और अपने दफ्तर में दावत दी। तो इस लाइन को याद करेंगे, इससे आपके 11 शब्द आपके याद हो गए। तकदीर किस भाषा का शब्द है? अरबी भाषा का। तरक्की किस भाषा का शब्द है? अरबी। नहर, जहाज, खत, नकल, लायक, वारिस, जवाब, दफ्तर, दावत, सारे आपके अरबी भाषा के शब्द हैं। फिर से रिपीट करें, अपनी तकदीर से तरक्की कर नहर में जहाज के खत की नकल कर अपने वारिस को, और वारिस कैसा? लायक वारिस को जवाब दिया, दफ्तर में दावत दी। और उसके बाद इस कहानी की अंतिम लाइन, अंत में अखबार का तकिया लगाकर जुलूस में कब्र तक गया और किताब से मुहावरा हजम किया। तो अंत में अखबार का तकिया लगाकर जुलूस में कब्र तक गया और किताब से मुहावरा हजम किया। तो मुहावरा किस भाषा का है, अखबार किस भाषा का है, हजम, तकिया, जुलूस, कब्र, किताब, ये सब आपके अरबी भाषा के शब्द हैं। तो इसको भी आपने याद रखना है, ठीक है, कि अंत में उसने अखबार का तकिया लगाकर जुलूस से कब्र तक गया और किताब से मुहावरा हजम किया। तो ये 8 पंक्तियां थी, यहाँ पर 8 लाइंस थी जिसमें हमने 80 से ज़्यादा अरबी भाषा के शब्दों को देखा। अब इस लाइन को आप एक एक लाइन को याद कर लीजिए कि पहली लाइन आपकी अजब अजीब वाली है, तो आप सीधा उसको पढ़ जाएंगे कि एक अजब अजीब जाहिल अरबी अमीर आदमी ने तमाम नगद कर्ज की मदद से वो मुश्किल में आ गया। दूसरी है फिक्र वाली, तो फिक्र से उसका हौसला टूट गया, जिसका नतीजा और असर ये हुआ कि किस्मत उसे तहसील और जिला अदालत ले गई, जहां उसकी कीमत इज्जत ना रही। तीसरा है कोई वकील उसका केस लड़ेगा, तो एक फ़कीर वकील मौलवी ने कमाल मौसम में हिम्मत से उसका मुकदमा लड़ा, बाकी दुनिया मुसाफिर की तरह जिक्र करने लगी।
चौथा है कि अब कोर्ट के अंदर हुआ क्या, तो उसने दिमाग चलाया, बहस करी, कुर्सी पर खिदमत की, शराब और शहद से जलसा किया, हलवाई को हुक्म दे ख्याल रखा। इसके बाद नतीजा आएगा तो आखिर अल्लाह ने उस यतीम के अक्ल के दावे को माना, हक से उसे तारीख पर हाजिर किया, हकीम से उसके जिस्म के हैज़ा को दवा देने का फैसला दिया, नया कानून बनाकर उसे फ़ायदा देने का इशारा दिया। इसके बाद उसने क्या किया, इलाज होने के बाद उसने मजबूर औरत का एहसान माना, उसकी औसत उम्र और ईमान देखकर उसको इनाम दिया। अब वो अपनी तरक्की करेगा और जहाज खरीदेगा, फिर अपने वारिस को पत्र लिखेगा। तो उसको हमने किस तरीके से पढ़ा है कि अपनी तकदीर से तरक्की कर, नहर में जहाज से खत की नकल कर, लायक वारिस को जवाब दिया, दफ्तर में दावत दी और अंत में अखबार का तकिया लगाकर जुलूस में कब्र तक गया और किताब से मुहावरा हज़म किया। तो इन 8 लाइनों को एक एक करके याद करें, आपको पूरी कहानी याद हो जाएगी और 80 के करीब जो ये आपके शब्द हैं, 80 से ज़्यादा शब्द हैं, वो आपको याद हो जाएंगे। इस ट्रिक को मैंने खुद बनाया है, खुद इन शब्दों को एडजस्ट करने का प्रयास किया है अरबी भाषा के। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इन शब्दों को, काफ़ी महत्वपूर्ण शब्द इसमें थे, ज़्यादातर जो आपके शब्द पूछे जाते हैं विदेशी शब्द आपके लूसेंट के होते हैं और परीक्षा वाणी में आपके जो प्रीवियस ईयर के शब्द हैं उनको दिया है। तो मैंने कोशिश करी, क्योंकि अरबी भाषा फ़ारसी भाषा के तो बहुत सारे शब्द हैं, मैंने कोशिश करी इन दोनों किताबों के जो शब्द हैं उनको हम यहाँ पर कवर कर जाएं, क्योंकि उतना ही आपका सफिशिएंट होता है, मैक्सिमम क्वेश्चन आपके वहीं से आते हैं। उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी ट्रिक आपको पसंद आई होगी। 80 से ज़्यादा शब्द आप इनको यहाँ पर याद कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ 5-5 मिनट भी इसको रिवाइज करते हैं तो आप इसको पूरा याद कर जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को Subscribe करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। जल्द ही ऐसे ही फ़ारसी भाषा के शब्दों की ट्रिक को भी यहाँ पर कहानी के रूप में याद हम करेंगे। Thank you friends.